Jai Hind and good morning students. Welcome to Nandi Vani Public School online classes. So today we will continue our chapter number 2. इसके पिछली वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था पेज नंबर 20, 21 एंड 22 का half. So today we will continue chapter number second and we will cover chapter page number 22, 23 and half of 24. Okay. So your first heading is shake. Shake क्या होता है? This feature allows us to select a single video from all the open windows that are cluttered on the desktop. The rest windows will are closed. It means Shake feature एक ऐसा फीचर होता है जो विंडोज़ को डिसअपियर और रीअपियर करने में हमारी मदद करता है। जैसे अगर आपके डेस्कटॉप पर एक से ज़्यादा विंडोज़ ओपन है तो आप जिस एक विंडो को फोकस करके बाकी सारे विंडो को आप डिसअपियर कर सकते हैं, वहाँ से गायब कर सकते हैं और पुनः आप उसी विंडो पर फोकस करके आप फिर से सारी डिसअपियर विंडोज़ को रीअपियर करा सकते हैं, वापस आप ला सकते हैं। तो इस फीचर का यूज़ करने के लिए आपके डेस्कटॉप पर सपोज दैट एक से ज़्यादा विंडोज़ ओपन है तो आपको जिस विंडो को मेन करना है, फोकस करना है, आप उस विंडो के ऊपर टॉप बार पर लेफ़्ट क्लिक प्रेस करके आप उसको Shake करिए। Shake का मतलब आप उसे लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट ऐसे करिए। आप जब अपने कर्सर को लेफ़्ट राइट करेंगे तो उस विंडो को छोड़ करके बाकी सारी विंडोज़ आपकी क्लोज़ हो जाएंगी, डिसअपियर हो जाएंगी। और यदि आप फिर से वो विंडोज़ को वापस लाना चाहते हैं तो आप फिर उसी तरीके से उस विंडो के टॉप बार पर जा कर के आप लेफ़्ट क्लिक करके उसे Shake करिए। जब अपने कर्सर को Shake करेंगे तो जितनी भी आपकी विंडोज़ क्लोज्ड थी वो फिर से आपकी रीअपियर हो जाएगी। चलिए हम लोग फिगर के माध्यम से समझते हैं कि कैसे होता है। So this is your figure. इसमें आप देख सकते हैं बिफोर Shake और आफ्टर Shake. देखिए Shake करने से पहले आपके डेस्कटॉप पर आपको एक से ज़्यादा विंडोज़ दिखाई दे रही होंगी और आफ्टर Shake वाले पिक्चर में किसी भी एक विंडो को फोकस करके Shake किया गया तो बाकी सारी विंडोज़ आपकी डिसअपियर हो गई, गायब हो गई। जो आपकी मेन आपने जिस विंडो को फोकस किया हुआ सिर्फ वही विंडो आपको डेस्कटॉप पर शो हो रही है। तो इस फीचर को यूज़ करने के लिए आप इस तरह से कर सकते हैं। So come to the next heading, flip. So this is flip. This feature allows us to quickly preview of all the open windows. To use this feature, follow the steps given below. तो इस फीचर का यूज़ करके सपोज दैट आपने अपने डेस्कटॉप पर एक से ज़्यादा विंडोज़ को ओपन किया हुआ है तो सारी विंडोज़ का प्रीव्यू आपको दिख जाएगा। सारी विंडोज़ आपके डेस्कटॉप पर एक साथ शो हो जाएंगी ताकि आपको पता चल सके कि हमने कौन-कौन सी विंडोज़ को ओपन किया हुआ है। तो बेसिकली ये जो Flip आपका फीचर है ये एक विंडो से दूसरे विंडो में जंप करने के लिए होता है बिना पहले विंडो को क्लोज किए हुए। ओके, तो इस फीचर का यूज़ करके आप जितनी भी ओपन विंडोज़ है उनका आप प्रीव्यू देख सकते हैं। तो इस फीचर का यूज़ कैसे करते हैं, आप सिंपली अपने कीबोर्ड से अल्ट की का प्रेस करिए बटन और टैब का प्रेस करिए। अल्ट और टैब की का प्रेस, अ, बटन, अ, की का यूज़ करके आप किसी भी ओपन विंडोज़ का प्रीव्यू देख सकते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है, आप अपने कीबोर्ड से अल्ट बटन को प्रेस करिए और आप टैब बटन को प्रेस करिए। टैब बटन को आप जितनी बार प्रेस करेंगे आपका वो विंडोज़ जितना भी आपने ओपन किया हुआ है वो जंप होता जाएगा, पहले से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में, तीसरे से चौथे में, इस तरह से जंप होता रहेगा। और जो भी विंडो आपको ओपन करनी है तो सिंपली आप अपने अल्ट बटन को छोड़ देंगे तो आपका वो विंडो पूरे स्क्रीन पर आ जाएगा, फुल स्क्रीन पर आपके आ जाएगा। समझ में आ गया? आपको अपने कीबोर्ड से अल्ट की को प्रेस करके रखना है और आपको टैब बटन को प्रेस करते रहना है। टैब आप प्रेस करिए, छोड़िए, प्रेस करिए, छोड़िए। तो आप जैसे जैसे उसे प्रेस करते जाएंगे आपकी विंडोज़ Flip होती जाएंगी, आपकी विंडोज़ आगे बढ़ती जाएंगी। फर्स्ट से सेकंड में, सेकंड से थर्ड में, थर्ड से फोर्थ में Flip होती रहेंगी। और जो भी विंडो आपको फुल स्क्रीन पर ओपन करना है आप अल्ट क्लिक की को वहाँ पर छोड़ देंगे तो आपका वो फुल स्क्रीन पर आ जाएगा। So come to page number 23. Next heading is flip 3D. Flip 3D क्या होता है? इस फीचर का यूज़ करके भी हम लोग सारी ओपन विंडोज़ का प्रीव्यू देख सकते हैं, बट ये जो प्रीव्यू होगा ये आपका थ्री डी प्रीव्यू होगा। ये जो आपका प्रीव्यू होगा ये थ्री डी प्रीव्यू होगा। ओके, तो ये जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि आपकी सारी विंडोज़ बिल्कुल थ्री डी में आपको शो हो रही हैं। तो इस फीचर का यूज़ कैसे करना है, आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहला, आप अपने कीबोर्ड से विंडोज़ की को प्रेस करिए। उसमें हम लोगों ने किया था अल्ट की का यूज़, इसमें हम लोग करेंगे विंडोज़ की का यूज़, और उसके बाद हम लोग सेम उसी तरह से टैब की का यूज़ करेंगे। टैब की का यूज़ करेंगे तो आपका ये जो प्रीव्यू है ये आपका Flip होता जाएगा, फर्स्ट से सेकंड में, सेकंड से थर्ड में, इसी तरीके से ये आगे कंटिन्यू बढ़ता जाएगा। और जो भी विंडो आपको ओपन करनी है आप सिंपली अपने विंडोज़ की को छोड़ देंगे तो विंडोज़ की को आप छोड़ देंगे तो आपका वो फुल स्क्रीन में विंडोज़ आपका आ जाएगा। ओके, आपको प्रेस करके होल्ड करके रखना है विंडोज़ की को। ओके, विंडोज़ की को आप होल्ड किए रहिए, उसके बाद आप टैब की को प्रेस करते जाइए। जितनी बार आप प्रेस करेंगे आपका हर विंडो Flip होता चला जाएगा। ओके, सो Flip और Flip थ्री डी दोनों एक ही फीचर है, बट उसमें जो Flip है वो टू डी, टू डी में टू डी प्रीव्यू दिखाता है, ये थ्री डी प्रीव्यू दिखाता है आपका। और उसे यूज़ करने के लिए अल्ट और टैब का यूज़ करते हैं, इसे यूज़ करने के लिए हम लोग विंडोज़ की और टैब का यूज़ करते हैं। विंडोज़ की कहाँ पर होती है आपको मैं बता दूं, आपके कीबोर्ड में जो स्पेस बार की बटन होती है, स्पेस बार वाली की होती है, उसके लेफ़्ट साइड में आपकी होती है विंडोज़ की, उसमें विंडोज़ का आइकन बना होता है, आप देख सकते हैं। So come to the next heading, using start menu. Start menu का यूज़। सो Start Menu के बारे में आप लोग ने पिछली क्लासेस में भी पढ़ा होगा। सो Start Menu का यूज़ करने के लिए क्या करते हैं, हम अपने माउस की लेफ़्ट क्लिक को स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं। आपको स्टार्ट बटन नहीं पता तो बता देते हैं, आपके डेस्कटॉप के सबसे नीचे वाली जो बार होती है जिसे हम टास्क बार कहते हैं, वहाँ पर सबसे लेफ़्ट साइड आपको देखने को मिलेगी आपकी विंडोज़ की बटन, जिसे हम स्टार्ट बटन कहते हैं, स्टार्ट बटन कहते हैं। जैसे आप उस स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी और ये जो विंडो होती है टू पार्ट्स में डिवाइड होती है, लेफ़्ट और राइट। लेफ़्ट साइड में आपको कुछ आइकन्स और कुछ प्रोग्राम्स के आपको नेम देखने को मिलेंगे। ये वो प्रोग्राम्स होते हैं जिनको अभी रिसेंटली में आपने ओपन किया है या यूज़ किया हुआ है। अभी किसी सॉफ्टवेयर को अगर आपने काम किया हुआ है, उस पर कुछ यूज़ किया हुआ है, तो वो सारे आपके प्रोग्राम्स लेफ़्ट साइड में आपके शो होंगे। और राइट साइड में आपको पूरे Start Menu के, आपको Start Menu के सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। राइट साइड के बारे में आप जब पढ़ेंगे और डिटेल से तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो इसमें टोटल आप लोगों को राइट साइड में आपको 11 ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। 11 ऑप्शन में आपके टोटल ऊपर एट, टेन मेन्यू होते हैं और नीचे आपका एक शटडाउन का बटन होता है। इसमें तीन ऑप्शन होते हैं, शटडाउन, स्लीप और रीबूट का। ओके, सो आपको ये याद रखना है कि स्टार्ट बटन पर क्लिक करने पर एक विंडो ओपन होता है जो दो पार्ट में डिवाइड होता है, लेफ्ट और राइट। लेफ्ट साइड में वो रिसेंटली प्रोग्राम्स होते हैं जिन्हें अभी हमने ओपन किया हुआ है। राइट साइड में आपके स्टार्ट मेन्यू, स्टार्ट बटन के सारे मेन्यूज़ आपको शो होते हैं। सो, अगर आपको अपने कंप्यूटर पर इंस्टॉल्ड सारे प्रोग्राम्स के बारे में जानकारी लेना है, आपके सारे मेन्यूज़ आपको चाहिए, सारे प्रोग्राम्स आपको चाहिए, तो आपको सिंपली ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करेंगे तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि जो आपका लेफ़्ट साइड आपके जो शो हो रहा है, ये सारी आपके कंप्यूटर के प्रोग्राम शो हो रहे हैं कि आपके कंप्यूटर में कौन-कौन से प्रोग्राम्स आपने इंस्टॉल किया हुआ है। ओके, तो आप किसी भी प्रोग्राम को अगर सर्च कर रहे हो और आपको वो अगर नहीं मिल रहा तो आप सिंपली स्टार्ट बटन पर जाएंगे और ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक करेंगे तो सारे प्रोग्राम्स, सारे सॉफ्टवेयर्स आपको यहीं पर दिख जाएंगे। Okay, so come to the next page, page number 24।
So this is your page number 24 and next heading is accessories. अब देखिए ये Accessories क्या होती हैं। Accessories वो सॉफ्टवेयर्स, वो एप्लीकेशंस, प्रोग्राम होते हैं जो हमारे कंप्यूटर में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होते हैं। जब हम कंप्यूटर को परचेज़ करके लाते हैं और उसमें हमने एक्सटर्नल कोई भी सॉफ्टवेयर हमने उसमें इंस्टॉल नहीं किया हुआ है, कोई भी प्रोग्राम हमने इंस्टॉल नहीं किया है, तो भी ये सारे एप्लीकेशंस, प्रोग्राम आपके कंप्यूटर में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होते हैं। जैसे कि आप अगर अपने मोबाइल को परचेज़ करने जाते हैं, न्यू मोबाइल, तो उसमें ऑलरेडी आपको कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर आपके इंस्टॉल्ड मिलते हैं आपको, और बाकी आप एडिशनल जो भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना चाहें वो अलग से आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें इंस्टॉल करते हैं। तो सिमिलरली जो भी हमने इंस्टॉल किया हुआ है खुद से, वो सारे आपको ऑल प्रोग्राम्स में मिलेंगे, बट जो ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड आते हैं कंप्यूटर के में, वो आपको Accessories में मिलेंगे। ओके, Accessories आपको कहाँ मिलेगी? आप सिंपली अपने स्टार्ट बटन पर जाएंगे, उसके बाद आप ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करेंगे, वहाँ पर आपको दिखेगी Accessories. ठीक है, चलिए इस पिक्चर से हम लोग देखते हैं। देखिए इस पिक्चर में आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर जहाँ से हमारा कैलकुलेटर लिखा हुआ है उसके ऊपर आप देख रहे होंगे Accessories लिखा हुआ है, लिखा हुआ है। आप जैसे ही अपने ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पर एक फ़ोल्डर मिलेगा Accessories का। जैसे ही आप Accessories पर क्लिक करेंगे तो ये सारे सॉफ्टवेयर आपको दिख जाएंगे जो कि ऑलरेडी इंस्टॉल्ड आपके कंप्यूटर में हो करके आए थे। ओके, जैसे कैलकुलेटर है, आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये सारी चीज़ें आपके कंप्यूटर में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होती है। जैसे आपका एम एस पेंट हो गया, नोट पैड हो गया, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होती है। ठीक है, तो इसके एग्जाम्पल है कैलकुलेटर, नोट पैड, पेंट और word pad. Okay, so in the next video we will cover display properties, page number 24, 25, 26 and 27. Okay, Jai Hind students.